दोस्तों, pearlvine का auto pool आज के टाइम में पूछा जाने वाला सबसे ज़्यादा सवाल अगर है तो वो सिर्फ और सिर्फ एक ही है कि सर pearlvine का auto pool मतलब कि 32 लाख कब मिलेगा, कैसे मिलेगा, अभी तक नहीं मिला है, कब तक मिलने का उम्मीद है। और साथ ही साथ कुछ लोगों के द्वारा आपको ये भी बताया जाएगा कि pearlvine का auto pool कुछ नहीं है, सिंपल सा एक स्कैम है, कभी नहीं मिलने वाला, किसी को नहीं मिला है और ना मिलेगा। तो वो सारा डिटेल मैं आपको प्रूफ के साथ बताऊंगा कि मुझे कितना मिला है, कितना मिल सकता है, कब तक मिलेगा, ये सारे क्वेश्चंस का जवाब आपको यहाँ पर इसी वीडियो मिल जाएगा। तो वीडियो अगर आपके पास टाइम हो तो इत्मीनान से देखिएगा, क्योंकि यहाँ पर मैं auto pool के बारे में डीप एनालिसिस करके पूरा डिटेल के साथ, प्रूफ के साथ बताऊंगा कि कैसे मिलता है और कब तक मिल सकता है। तो वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा। दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको एक छोटा सा वाकया सुनाना चाहता हूँ। कुछ दिन पहले मेरे पास एक कॉल आया था कि सर pearlvine का auto pool मुझे अभी तक नहीं मिला है, आईडी लगाए हुए एक साल से ज़्यादा हो गया। तो एक्चुअल में वो बंदा फ़ोन किया था, बिहार की तरफ से फ़ोन किया था, पूर्णिया डिस्ट्रिक्ट बताया, शायद कोई विलेज बताया। तो मैंने उससे पूछा कि सर आपने, आपने जब आईडी लगाई, कब लगाई आईडी? बोला कि सर साल भर से ज़्यादा हो गया, डेट याद नहीं है, बट अभी तक मेरा एक भी auto pool नहीं मिला हुआ है। मैंने बोला किसके लिंक से लगाई है? बोला वो मुझे पता नहीं, वीडियो में मैंने देखा, बताया गया कि बत्तीस लाख मिलेगा, तो मैंने आईडी लगा दिया। तो मैं भी सोचा कि भाई साल भर हो गया, अभी तक इसको बोल रहा है कुछ भी auto pool नहीं मिला, ये तो इम्पॉसिबल है। साल भर के बाद इसको कम से कम दो auto pool तो मिल जाना चाहिए, पहला जीरो पॉइंट फोर का और दूसरा जो है सोलह डॉलर का मिल जाना चाहिए। तो अभी तक इसको क्यों नहीं, क्यों नहीं मिला है? हमने बोला आपके अपलाइन का नाम भी याद नहीं है। तो मैंने बोला अच्छा ठीक है, आईडी लगाया था तो आपने एक्टिवेट कब किया था? तो वो बंदा बोलता है कि ये एक्टिवेट, एक्टिवेट क्या चीज़ होता है? तो दोस्तों कहने का मतलब है कन्फ्यूजन इतनी बड़ी चीज़ बढ़ गई है कि लोगों को सिर्फ और सिर्फ pearlvine का नाम दिखता है और बत्तीस लाख दिखता है, इसके अलावा उसको दुनिया में कोई भी चीज़ नहीं दिखता है कि इसको एक्टिवेट भी करना होता है, जिसमें से थर्टी डीपी लगता है और वो आपको अपलाइन से लेना पड़ता है, तभी वो आपका आईडी जो है सो उसको कह सकते हैं कि लगाया हुआ है। कुछ लोग को मैं क्या कहूँगा, ज़रूरत से ज़्यादा नासमझ कहूँगा या मासूम कहूँगा कि सिर्फ रजिस्ट्रेशन करके जो है सो अभी तक पता नहीं कितने सारे लोग इंतज़ार कर रहे हैं। ये तो एक बंदा हो गया जिन्होंने मेरा वीडियो में सर्च किया, यूट्यूब में सर्च किया और वहाँ से मेरा कॉन्टैक्ट नंबर निकाल कर मुझे फ़ोन किया। हो सकता है इस तरह के कई भी बंदे होंगे जो सिर्फ और सिर्फ रजिस्ट्रेशन करके अभी तक बत्तीस लाख का वेट कर रहे होंगे। तो दोस्तों ये छोटा सा वाक्य बताने का मतलब मेरा ये था कि कुछ लोग pearlvine में ऐसे भी इस हद तक मिसगाइडेड हैं कि जो आपने एग्जाम्पल मैंने आपको बताया। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं और देखते हैं pearlvine में क्या टर्म कंडीशन है, कैसे मिलता है, वो हम डिटेल्स में बात कर लेते हैं। दोस्तों सबसे पहली बात है कि pearlvine में तब तक आपकी ज्वाइनिंग नहीं कहा जा सकता जब तक आपका आईडी थर्टी डीपी से एक्टिवेट नहीं है। थर्टी डीपी के अगर आईएनआर में कहेंगे बाईस सौ पचास रुपया होता है, तो बाईस सौ पचास रुपया से आप अपने अपलाइन से जिसके लिंक से आपने ज्वाइनिंग किया है, जिसको आपने ज्वाइनिंग, जिसके द्वारा आपको ज्वाइनिंग का लिंक बताया गया है या फिर जिसके द्वारा आपको pearlvine का सिस्टम बताया गया है, उससे कांटेक्ट कीजिए और कांटेक्ट करके बोलिए मुझे आईडी को एक्टिवेट करना है और एक्टिवेट करने के लिए उनसे जो थर्टी डीपी लेकर बाईस सौ पचास पेमेंट करके अपनी आईडी को एक्टिवेट कर दीजिएगा, तभी आप एलिजिबल होंगे, अदरवाइज रजिस्ट्रेशन का कोई मतलब नहीं होता है। और जब यहाँ पर मैं बात कर रहा हूँ एक्टिवेशन का, तो एक चीज़ हमेशा ध्यान रखिएगा कि एक्टिवेशन में बहुत सारे फर्जी और फ्रॉड लोग भी होते हैं जो कहते हैं कि आपको बच-, आपको बाईस सौ पचास रुपये देने की ज़रूरत नहीं है, आप मात्र मुझे एक हज़ार रुपये दे दीजिए, मैं आपका आईडी जो है एक्टिवेट कर दूंगा या फिर आपको मैं तीस डीपी भेज दूंगा। तो बहुत सारे लोग इस टाइप के स्कैम में फंस जाते हैं, जैसे एक हज़ार रुपये भेजिएगा वो आपका नंबर ब्लॉक कर देंगे। लेकिन अगर आपका अपलाइन अगर अच्छा है, अगर आपको कोई टीम लीडर से लेते हैं तो वो आपको स्कैम नहीं करेगा, ठीक है। तो इस चीज़ को आप ध्यान रखिएगा, बहुत सारे लोग जो है सो इसी झांसे में फंस जाते हैं, उसका पैसा नहीं मिल पाता है। दूसरा टर्म कंडीशन की बात करता हूं तो यहां पर मैं क्लियर बता दूं कि pearlvine का auto pool जो मिलता है बत्तीस लाख, इसका कोई भी टाइम ड्यूरेशन नहीं होता है, कोई भी टाइम फिक्स नहीं होता है, टाइम और फिक्स किया ही नहीं जा सकता, किसी भी एंगल से इसमें टाइम फिक्स नहीं किया जा सकता। वो तो मैं आपको अभी डीप एनालिसिस बताऊंगा कि कैसे टाइम फिक्स नहीं किया जा सकता है। लेकिन बहुत सारे लोगों को, बहुत सारे लीडर के द्वारा बताया जाता है कि सर मुझे बताया गया था कि आपका बत्तीस लाख जो मिलेगा वो तीन साल में मिल जाएगा। कोई कोई को बताया जाता है कि सर पाँच साल में मुझे बताया गया मेरे अपलाइन के द्वारा, और कोई कोई बोलते हैं कि सर मुझे आठ साल का बताया गया, और कोई बोलता है सर दस साल का बताया गया। तो तीन साल हो, पाँच साल हो, आठ साल हो, दस साल हो, ये टाइम फ्रेम सिर्फ उसके द्वारा फिक्स किया जाता है जिसको सिर्फ अब सिर्फ वो टीम बनाने से मतलब है, सिर्फ आपके बाईस सौ पचास से मतलब है, और उसको जो मिलता है फिफ्टी परसेंट बारह सौ रुपये के आसपास मिलता है, सिर्फ और सिर्फ उससे मतलब है, बाकी उसको किसी चीज़ से मतलब है ना उसको जानकारी है कि कब तक मिलेगा। तो इसलिए आज से अपने मन में बैठा लीजिए कि कहीं पर भी आपको टाइम फिक्स नहीं किया जा सकता, ना pearlvine सिस्टम कर सकता है, ना इसका जो सिस्टम जिस सिस्टम से दिया जाता है वो भी सिस्टम यहाँ पर फिक्स नहीं कर सकता। अगर कोई आपको फिक्स लेता हो, कोई टाइम का बाउंडेशन लेता हो, तो आप बोलिए कि ठीक है, अगर वो पाँच साल का बोलता है, बोलो पाँच साल नहीं मैं पंद्रह साल आपको देता हूँ, ये मेरा है सौ I D, सौ I D लगा दो, टाइम फिक्स कर दो और बाउंड बना दो, देखिए वो बंदा भाग के खड़ा हो जाएगा। तो इसलिए टाइम के पीछे मत पड़िएगा, कैसे मिलता है उस चीज़ को बारीकी से समझिएगा जो मैं आपको समझाऊंगा। दोस्तों auto pool के रिगार्डिंग एक जनरल सी चीज़ जो है सो बहुत ज़्यादा सामने निकल कर सामने आती है, और वो चीज़ है कि सर गारंटी क्या है कि मुझे बत्तीस लाख मिलेगा, गारंटी क्या है कि pearlvine स्कैम नहीं करेगा, गारंटी क्या है कि pearlvine जो है सो हमेशा चलता रहेगा, pearlvine कभी स्कैम कर ही नहीं सकता। तो ऐसे लोगों के लिए मैं सिर्फ और सिर्फ एक बात में जवाब देना चाहूँगा, नो गारंटी नो वारंटी। अगर आपको बाईस सौ पचास की गारंटी चाहिए ठीक है, आप तो 2250 ही लगा रहे हैं pearlvine में। अगर 2250 को आपको गारंटी चाहिए तो 2250 अपने पॉकेट में रखिए, घर में एक ताला होगा, लोहे का ताला, या फिर खरीद लीजिए, उसमें से इसको बंद कर रख दीजिए। ये गारंटी मैं लेता हूं कि जब तक उस बक्से का ताला है, जब तक वो बक्सा आपके पास है, उस तब तक वो 2250 रुपया सुरक्षित रहेगा। इस चीज़ की गारंटी मैं ले सकता हूं। लेकिन अगर 2250 रुपये आप pearlvine में रखते हैं तो उसकी कोई गारंटी नहीं है कि वो 2250 22 लाख हो या ज़ीरो हो या फिर 22 पैसा हो जाए, कोई गारंटी नहीं है। दुनिया में कोई गारंटी नहीं ले सकता। और भी ज़्यादा गारंटी चाहिए थोड़ा सा कि उसके ऊपर कोई इंटरेस्ट ही मिले तो आप बैंक में फिक्स डिपॉजिट कर दीजिए। हो सकता है 15-20 साल में, हो सकता है 12-15 साल में पैसा डबल हो जाए, या फिर कहीं पे, या फिर पोस्ट ऑफिस में जमा कर दीजिए, हो सकता है 8-10 साल में पैसा वो डबल हो जाए। तो ये चीज़ की मैं गारंटी ले सकता हूँ। बाकी ऑनलाइन वर्क की कोई गारंटी मैं नहीं ले सकता, ना pearlvine सिस्टम लेता है। बाकी pearlvine में 2250 से ज्वाइनिंग करते हैं उसका क्या बेनिफिट होगा, और आपने जो बक्से में बंद करके रखा है, जो बैंक में रखा है, जो पोस्ट ऑफिस में रखा है, उसका क्या हो सकता है, वो मैं आपको डिटेल नेक्स्ट बताऊंगा। अब चलिए हम बात करते हैं दोस्तों कि pearlvine में जो auto pool pearl लेवल में 32 लाख मिलता है, ये सिस्टम कैसे मिलता है वो हम डिटेल बारीकी से आपके सामने बात कर लेते हैं। सबसे पहली बात है कि यहाँ पर pearlvine का सिस्टम जो काम करता है यह इनकम ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी पर काम करता है, जो ऑटोमेटिक रोबोटिक सॉफ्टवेयर के द्वारा आपका आईडी या फिर आपकी ज्वाइनिंग के बाद जो ग्लोबली दुनिया भर से जो भी आईडी लगता है, ये ऑटोमेटिक एक सिस्टम में एक रो में यहाँ पर सेट होता चला जाता है। यहाँ पर कोई बंदा बैठ के वो आईडी सेट नहीं करता है, ऑटोमेटिक ये टेक्नोलॉजी है, सेट होता चला जाता है। और यहाँ पर जो एक सिस्टम है, जो सबसे पहली बात करता हूँ कि पहले आओ पहले पाओ, एक थ्योरी है, जो पहले आएगा वो पहले मिलेगा, जिसका आईडी पहले लगेगा, जिसका आईडी पहले टॉपअप होगा, चाहे किसी भी रैंक में अपग्रेड हो, pearl में हो, कोरल में हो, ऑनिक्स में हो, क्वार्ट्ज में हो, रूबी में हो, अमेथिस्ट में हो, किसी में भी हो, उसका सबसे पहले उसी टाइप में, उसी रॉ में उसका आईडी जो है सेट होगा। तो यहाँ पर जो है सबसे पहले देख रहे हैं लेवल 1 से लेकर लेवल 8, यानी कि जो आपको 32 लाख मिलता है सो एक बार में नहीं मिलता है, 8 लेवल में मिलता है। 8 लेवल में कैसे मिलता है? जैसे ही आपकी ज्वाइनिंग होती है, ज्वाइनिंग होने के बाद ग्लोबली दुनिया भर से जितने भी आईडी आपकी आईडी के बाद ज्वाइनिंग होगा वो आपके नीचे जो है सो एक व्यवस्थित ढंग से आपका सेट हो जाता है। और हर एक आईडी, जैसे 4 आईडी आपके नीचे आएगा तो हर एक आईडी से 0.1 डीपी आपको मिलेगा। मतलब कि टोटल कैलकुलेट करेंगे तो 0.40 डीपी मिलेगा। अगर रुपये में कहेंगे तो 75 रुपया होता है, तो उसको अगर मल्टीप्लाई करेंगे 30 रुपया जो है सो आपको तब मिलेगा जब आपकी ज्वाइनिंग के बाद आपके नीचे 4 जो है सो ग्लोबली ऑटोमेटिक सेट हो जाएंगे। ठीक है, तो ये हो गया आपका फर्स्ट लेवल में। जब आपका आईडी में फर्स्ट लेवल में 30 रुपया मिल जाएगा तब आप चले जाएंगे सेकंड लेवल में, और जिस तरीके से आपने सेकंड लेवल में गया उसी तरीके से वन बाय वन करके दुनिया भर से ज्वाइनिंग आएगी और आपके नीचे सोलह आईडी सेट हो जाएगा, ठीक है। तो उन सारे सोलह आईडी से हर एक आईडी से एक एक डॉलर निकलेगा, मतलब पचहत्तर पचहत्तर रुपये निकलेगा और उससे आपकी टोटल इनकम होगी सोलह डीपी की, जिसको अगर रुपये में कहेंगे तो वो रुपया होता है बारह सौ रुपया। आपका दूसरा लेवल कंप्लीट हो गया। दूसरा लेवल जैसे कंप्लीट होता है, यानी कि दूसरा लेवल का auto pool मिल चुका है, तो आप चले जाते हैं तीसरे लेवल में। और जिस तरीके से आपने दूसरा लेवल कंप्लीट किया उसी तरीके से दुनिया भर से चौंसठ लोग कंप्लीट करके आपके नीचे आएंगे और उन सारे चौंसठ लोगों से आपको फिर से एक एक डीपी मिलेगा और टोटल आपको चौंसठ डीपी हो जाते हैं। और चौंसठ डीपी को अगर रुपये माने कि पचहत्तर रुपये से कैलकुलेट करेंगे तो ये इनकम आपका हो जाता है चार हज़ार आठ सौ रुपये auto pool में। ध्यान रखिए दोस्तों, इसमें से सिर्फ आप कुछ भी नहीं कर रहे हैं, सारा सिस्टम जो है सॉफ्टवेयर के द्वारा ऑटोमेटिक हो जा रहा है। इसलिए आप ये मत सोचिएगा कि मैं यहाँ पर कुछ काम कर रहा हूँ, ये सिर्फ और सिर्फ ऑटोमेटिक हो रहा है। आप इसके लिए सिर्फ आपने आईडी लगाया था, सिस्टम को आपने बाईस सौ पचास रुपया था, that's it. सारा सिस्टम ये इसके बाद ऑटोमेटिक काम करेगा। फिर जब आपका लेवल थर्ड कंप्लीट होने के बाद जब लेवल फोर में चले जाएंगे तो आपके नीचे सेम उसी टाइप के सिस्टम से दो सौ छप्पन लोग आएंगे। उन दो सौ छप्पन से प्रत्येक से एक एक डीपी, टोटल दो सौ छप्पन डीपी हो जाएगा। रुपये में कन्वर्ट करेंगे तो उन्नीस हज़ार दो सौ रुपये आपको लेवल फोर में मिल जाता है। सेम उसी टाइप के सिस्टम से जो लोग लेवल फोर कंप्लीट करके आपके नीचे सेट हो जाएंगे वो लेवल फाइव में आएंगे और उस टाइम आपके नीचे टोटल बंदे एक हज़ार चौबीस लोग बंदे होंगे और उससे आपको हर एक बंदे से आधा डीपी मिलेगा, मतलब कि आधा डॉलर। तो टोटल आपका इनकम हो जाएगा पाँच सौ बारह डॉलर और उसको अगर रुपये में कहेंगे तो ये अमाउंट हो जाता है अड़तीस हज़ार चार सौ रुपये, जो लेवल फाइव में कंप्लीट हो जाएगा आपका। सेम उसी टाइप का लेवल सिक्स में आपके नीचे दुनिया भर से चार हज़ार छियानवे आईडी सेट हो जाएगा ऑटोमेटिक और उन सभी से आपका जो है सो आधा आधा डीपी मिलेगा और टोटल इनकम यहाँ पर आपका हो जाएगा दो हज़ार अड़तालीस डीपी, जो अगर इंडियन रुपीस में कहें तो एक लाख तिरपन हज़ार छः सौ डॉलर छः सौ रुपये होता है। नेक्स्ट सेम उसी टाइप का लेवल सेवन में आप चले जाएंगे। लेवल सेवन में आपके नीचे सोलह हज़ार तीन सौ चौरासी लोग आएंगे। उन सारे लोगों से इनकम आपका टोटल डीपी में हो जाएगा आठ हज़ार एक सौ बानवे और टोटल अगर रुपये में कहेंगे तो छः लाख चौदह हज़ार चार सौ रुपये होता है। कैलकुलेशन के बाद आप देख लीजिएगा। जब आपका लेवल सेवन कंप्लीट हो जाएगा तो आप चले जाएंगे लेवल एट, जो सबसे लास्ट का लेवल है, और यहाँ पर दुनिया भर से जो लोग लेवल सेवन कंप्लीट कर लेंगे वो आपके नीचे आएंगे और आपके नीचे टोटल जो लोग होंगे ज्वाइनिंग, टोटल जो लोग का आईडी सेट होगा ये पैंसठ हज़ार पाँच सौ छत्तीस आईडी सेट होगा और उन सारे आईडी से आपको आधा डीपी मतलब आधा डॉलर आपको मिलेगा और टोटल डॉलर जो आपका हो जाएगा वो बत्तीस हज़ार सात सौ अड़सठ डीपी हो जाएगा। और अगर इसको आप रुपये में कन्वर्ट करेंगे तो चौबीस लाख संतावन हज़ार छः सौ है जो आपको लेवल एट जो सबसे लास्ट का लेवल है इससे मिलेगा।
और अगर आप टोटल इनकम को कैलकुलेट कर देंगे तो टोटल डीपी में हो जाता है तैंतालीस हज़ार आठ सौ छप्पन डीपी, और इसको अगर रुपये में कन्वर्ट करेंगे तो बत्तीस लाख नवासी हज़ार दो सौ तीस रुपये हो जाते हैं, जिसके बारे में आपको बताया जाता है कि ये है pearlvine का बत्तीस लाख, ये है pearlvine का बत्तीस लाख मिलेगा, बत्तीस लाख मिलेगा, बत्तीस लाख नहीं, बत्तीस लाख नवासी हज़ार दो सौ तीस ये एक्चुअल फिगर में आपको यहाँ पर मिलता है और ये सिस्टम से मिलता है। तो उम्मीद कर सकते हैं कि ये जो कैसे डिवाइड होता है ये मिलता है, इस तरीके से मिलता है। दोस्तों आपने यहाँ पर पूरा कैलकुलेशन देख लिया, तो अब इस कैलकुलेशन को देखने के बाद मुझे सिंपल सा एक सवाल का जवाब दीजिए कि इस कैलकुलेशन से आपको कैसे पता चलता है कि ये जो फॉर्मेट पूरा होगा लेवल वन से लेकर लेवल एट तक जो पूरा होगा उसमें तीन साल का टाइम लगेगा, पाँच साल का लगेगा, आठ साल का लगेगा, दस साल का लगेगा। ये आप कैसे कैलकुलेट कर सकते हैं? या फिर आपको जो बताया गया, जिस टीम लीडर के द्वारा बताया गया,
आपको किसी टाइम फ्रेम में कैसे कैलकुलेट कर सकता है कि वो इनकम आपको पाँच साल में मिलेगा या दस साल में मिलेगा? कोई भी दुनिया का बंदा एटलीस्ट pearlvine का सिस्टम भी ये कैलकुलेट नहीं कर सकता कि हम जो आईडी में जो बंदा ज्वाइन हुआ अब हम उसको किसको दें, क्योंकि यहाँ पर मैं एक आपको दोस्तों बता दूं कि यहाँ पर हर एक सेकेंड में, हर एक मिनट में हज़ारों ज्वाइनिंग होती है, दुनिया भर से ज्वाइनिंग होती है। तो जाहिर सी बात है कि अगर हज़ारों ज्वाइनिंग होती है तो हज़ारों आईडी सेट होनी चाहिए आपके नीचे। बट यहाँ पर बात करें दोस्तों, ये एक सिस्टम है, हज़ारों आईडी होता है तो हज़ारों आईडी के नीचे जो है सो अगर एक हज़ार आईडी मिनट में होता है तो हर एक आईडी के नीचे चार चार सेट होने के लिए उसको चार से मल्टीप्लाई कर दीजिए। फिर वो जितना आईडी होगा उनके नीचे चार चार सेट करने के लिए उनको चार से मल्टीप्लाई कर दीजिए, तो एक जो है बहुत बड़ा डाटा बनता है। तो इसलिए यहाँ पर टाइम का कोई बाउंडेशन नहीं है, टाइम का बाउंडेशन नहीं किया जा सकता है, इसलिए टाइम के पीछे मत पड़िए। और ये जो मैंने आपको कैलकुलेशन बताया सिर्फ और सिर्फ pearl auto pool का बताया, सारे auto pool का यहाँ पर आप कैलकुलेट करेंगे तो ये 32 लाख नहीं 300 करोड़ तक का भी इनकम प्लस इनकम हो जाता है, 300 करोड़ रुपये का। तो ये पूरा कैलकुलेशन जो टेक्नोलॉजी के द्वारा, ऑटोमेटिक सॉफ्टवेयर के द्वारा कैलकुलेशन किया गया है, इसलिए आप इस चीज़ को आपको समझ के चलना होगा। वर्किंग पे फोकस कीजिएगा, टीम बिल्डर पर फोकस कीजिएगा, तो आपका auto pool ऑटोमेटिक आएगा और जितना आपने नहीं सोचा है उससे ज़्यादा auto pool आएगा। और दोस्तों ये जो मैंने आपको थोड़ी देर पहले कैलकुलेशन बताया, ये मात्र मात्र पाँच डीपी का यानी कि पाँच डॉलर का कैलकुलेशन था। पच्चीस डॉलर जो आपके, आपने जो सिस्टम को तीस डॉलर दिया था, उस तीस डीपी में पच्चीस डीपी वो तो टीम में डिस्ट्रीब्यूट हो जाता है और पाँच डीपी जो है auto pool में जाता है। पाँच डीपी का कैलकुलेशन मैंने ये आपको यहाँ पर बताया।
तो चलिए दोस्तों अभी हम आपके सामने लाइव पेमेंट प्रूफ की बात कर लेते हैं कि pearlvine का जो auto pool मुझे मिला है, मैं अपनी आईडी को लॉगिन करके दिखाऊंगा कि मुझे कितना मिला है और वो आईडी कब की ज्वाइनिंग है। तो इसके लिए मैं आपको pearlvine की वेबसाइट में लिए चलता हूँ। ये मैं pearlvine की वेबसाइट में आ गया हूँ और ये pearlvine के वेबसाइट में इस आईडी में मैंने सिर्फ और सिर्फ ज्वाइनिंग करके छोड़ दिया था और तब की ज्वाइनिंग है जिस टाइम pearlvine में ज्वाइनिंग मात्र पंद्रह डीपी से होता था, पंद्रह डॉलर से होता था। तो यहाँ पर अगर हम यहाँ
यहाँ पर पासबुक में देखेंगे तो पासबुक में यहाँ पर देखिए कोई यहाँ पर डिटेल्स नहीं दिखेगा, क्योंकि जो पासबुक का एंट्री जो अफेक्ट हुआ था, पासबुक एंट्री का जो स्टार्टिंग हुआ था pearlvine में, ये एक चार दो हज़ार बीस से हुआ था। इसका मतलब ये आईडी एक चार दो हज़ार बीस से पहले का है, लेकिन एक्चुअल में ये जुलाई 2019 में मेरी ज्वाइनिंग हुई थी, तब से ये आईडी लगी हुई है। इस आईडी में मैंने कुछ भी काम नहीं किया, बिल्कुल जीरो वर्क किया था, ठीक है। तो यहाँ पर होम सेक्शन में जाते हैं और आपको यहाँ पर auto pool दिखाते हैं कि मुझे pearl का ज्वाइनिंग के बाद मुझे कितना auto pool मिला हुआ है। इसके लिए आपको यहाँ एक ऑप्शन मिल जाएगा रैंक्ड वॉलेट, ठीक है। यहाँ पर व्यू मोर के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर जो भी आपको इनकम मिल चुका है वो आपको दिख जाएगा। तो यहाँ पर आप जैसा कि देख रहे हैं कि यहाँ पर मेरे पास pearl का 80.4 डीपी मिल चुका है, यानी कि 80.4 डॉलर मेरे पास मिल चुका है। तो ये तीन लेवल का मुझे मिल चुका है। फर्स्ट लेवल में आपको जैसा आपको पता है कि 0.4 डीपी मिलता है, सेकंड लेवल में आपको 16 डीपी मिलता है, थर्ड लेवल में 64 डीपी मिलता है। तीनों को इंक्लूड करेंगे तो टोटल जो है सो 80.4 डीपी ये मुझे pearl का यहाँ पर मिल चुका है। अब चलिए मैं आपको अपनी दूसरी आईडी भी दिखा देता हूँ, क्योंकि सारी चीज़ें ट्रांसपेरेंट होना जरूरी है, तभी आप सारी चीज़ों को अच्छे समझ पाएंगे कि आपकी ज्वाइनिंग कब है, उसी हिसाब से लगा पाएंगे अंदाज़ा कि आपको auto pool कब मिलेगा और कब मिलना स्टार्ट होगा, ठीक है। तो मैं दूसरी आईडी को लॉगिन कर लेता हूँ। तो दोस्तों ये वो आईडी है और यहाँ पर हम चेक कर लेते हैं कि कितना auto pool मुझे मेरे पास मिल चुका है। तो रैंक्ड वॉलेट में जाते हैं, व्यू मोर पे क्लिक करते हैं फिर से, और यहाँ भी चेक करते हैं कि मेरे पास यहाँ पर देखिए pearl का जो है सो कितना मिला हुआ है। यहाँ पर टोटल इनकम देख रहे हैं, यहाँ पर भी तीसरा लेवल का मिल चुका है, जो आप छोटा सा देख रहे हैं टोटल इनकम 80.4, यहाँ पर भी तीसरा मिल चुका है, ठीक है। ओनिक्स का भी मिल चुका है, कोरल का भी यहाँ पर फर्स्ट मिल चुका है, ठीक है। तो दोस्तों ये था पेमेंट प्रूफ जो मेरा खुद का था। और अगर आपको कोई स्क्रीनशॉट दिखाता हो कि ये देखिए मेरा 20 लाख, 30 लाख या 32 लाख मिल चुका है, तो मैं स्क्रीनशॉट के ऊपर बिलीव नहीं करता हूं, लेकिन इस चीज़ से आप यहां पर अंदाज़ा लगा सकते हैं, जो मैंने आपको सिस्टम बताया कि auto pool कैसे डिस्ट्रीब्यूट होता है ऑटोमेटिक सिस्टम से, तो आप अंदाज़ा लगा सकते हैं आपकी ज्वाइनिंग की डेट के हिसाब से कि आपको कब तक auto pool मिल सकता है। तो उम्मीद है इस चीज़ को आप समझ गए होंगे। अब यहाँ पर बात करते हैं विड्रॉ कंडीशन का, क्योंकि विड्रॉ में एक कंडीशन भी होता है। ये जो कंडीशन होता है वो मैं आपको लाइव दिखाता हूँ, लाइव समझाता हूँ कि ये कंडीशन क्या होता है जब भी आपको auto pool मिलेगा। तो सबसे पहली बात ये चीज़ क्लियर कर लीजिए कि आपकी ज्वाइनिंग आपको auto pool लेने के लिए सिर्फ और सिर्फ आपका आईडी का एक्टिवेट होना जरूरी है। आपका आईडी का एक्टिवेट है, that mean आप एलिजिबल हैं कि आपको 32 लाख मिलेगा। आप विड्रॉ के एलिजिबल नहीं है। जब मैं आपको यहाँ पर लाइव करके दिखाता हूँ, जैसा कि यहाँ पर मैंने आपको दिखाया था कि रैंक्ड वॉलेट में मुझे थर्ड लेवल तक यहाँ पर मिल चुका है। यहाँ पर सिंपल सा ग्रीन टाइप में देख रहे हैं, विड्रॉ का यहाँ पर बटन दिया हुआ है। जब यहाँ पर विड्रॉ पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पर देखिए क्या बताता है, you can't withdraw less than ten DP, मतलब जो भी बताया है यहाँ तो ये बता रहा है, लेकिन ये आपको यहाँ पर क्लियर बता देगा कि आपको नेक्स्ट लेवल में यहाँ पर अपग्रेड करना जरूरी है। जब तक आप नेक्स्ट लेवल में अपग्रेड नहीं करेंगे तब तक आप इस चीज़ को विड्रॉ नहीं कर पाएंगे, ठीक है। मतलब कि आपने यहाँ ज्वाइनिंग लिया, ज्वाइनिंग करने के बाद आप आज ज्वाइनिंग करें, ज्वाइनिंग करते ही जैसे आपने ज्वाइनिंग किया वैसे ही आप नेक्स्ट डेट में अपना ही आईडी लगाइए, अपने टीम का लगाइए, जिसका भी आईडी लगाना चाहते हैं। चार डायरेक्ट करने के बाद जो इसका नेक्स्ट लेवल है कोरल, उस कोरल में अपग्रेड करने के लिए 50 डीपी का जरूरत पड़ेगा। तो 50 डीपी जब आप कोरल में अपग्रेड करेंगे उसके बाद आप एलिजिबल हो जाएंगे कि जो भी आपने इनकम किया है pearl से, उस pearl को इनकम को आप विड्रॉ कर पाएंगे, ट्रांसफर कर पाएंगे, अपने बैंक अकाउंट में ले पाएंगे। फिर जब कोरल का आपको auto pool आएगा तो कोरल को auto pool लेने के लिए आपको उसके next level that mean Onyx, Onyx के लिए आपको दो और डायरेक्ट लगाना होगा, यानी कि टोटल आपके लिंक से, आपके स्पॉन्सर से छः डायरेक्ट आपका ज्वाइनिंग होना चाहिए। साथ ही साथ आपका आईडी नेक्स्ट लेवल यानी कि ओनिक्स में 100 डीपी से अपग्रेड होना चाहिए, तभी आप कोरल का जो भी आपको auto pool मिलेगा उसको आप विड्रॉ कर पाएंगे। जैसा कि मैं आपको यहाँ पर बता दूं कि ये जो टर्म कंडीशन है सिर्फ और सिर्फ आपके auto pool के ऊपर है। अगर आप वर्क करते हैं, डायरेक्ट रेफरल से मिलता हो, आपके टीम से मिलता हो, तो उसमें कोई कंडीशन नहीं है, आप तुरंत जो है सो आप अपने आईडी से ट्रांसफर कर सकते हैं, किसी को सेल आउट कर सकते हैं, या फिर आप बैंक में विड्रॉ लेना चाहते हैं तो मिनिमम सौ डीपी से यहाँ पर बैंक में विड्रॉ ले सकते हैं। ठीक, तो दोस्तों ये था pearlvine auto pool की पूरी कहानी, पूरा टर्म कंडीशन। उम्मीद है अगर आप वीडियो यहाँ तक देख रहे हैं तो मैं उम्मीद कर सकता हूँ कि आपको auto pool के रिगार्डिंग सारी चीज़ें वन बाय वन क्लियर हो चुकी होगी। और जो लोग यहाँ पर pearlvine में ज्वाइनिंग करना चाहते हैं तो उन लोगों के लिए यह बेस्ट ऑप्शन है कि अगर आप इसमें काम करते हैं तो काफ़ी ज़्यादा इनकम है, बहुत ज़्यादा इनकम है, जितना कि आप सोच नहीं सकते उससे ज़्यादा इनकम है। लेकिन अगर आप काम नहीं भी करते हैं तो भी आपको यह इनकम है जो auto pool के रूप में मैंने आपको बताया था। लेकिन अगर आप यहाँ पर एफडी के रूप में, अगर आप pearlvine में एफडी के रूप में 2250 जमा करना चाहते हैं तो कितना मिलता है, मुझे एक साल में, दो साल में कितना मिला है, आपको कितना मिल सकता है, पाँच साल दस साल में आपको कितना मिल सकता है, आप कैलकुलेट कर सकते हैं। जितना भी हो आपको दूसरे जितना जगह पैसा होगा उससे कई गुना पैसा आपको यहाँ पर pearlvine में मिल जाएगा। तो दोस्तों आज की वीडियो इतना ही। अगर आप pearlvine में रजिस्टर्ड किए हैं तो ध्यान दीजिएगा, रजिस्ट्रेशन का कोई मतलब नहीं है जब तक आपका आईडी एक्टिवेट ना हो। तो अगर आपका पुराना भी आईडी रजिस्ट्रेशन हो तो आप उसको एटलीस्ट एक्टिवेट कर लीजिए, और एटलीस्ट अगर आप काम करना चाहते हैं दो चार लोगों को ज्वाइन करके काम कीजिए, आपको यहाँ पर दूसरे सारे सिस्टम से ज़्यादा पैसा मिलेगा, क्योंकि pearlvine के बारे में बताया गया है कि Pearlvine will never end. Pearlvine ऐसा सॉफ्टवेयर है जो पिछले चार पाँच साल लोगों से काफ़ी लोगों की ज़िंदगी बदल रहा है, बदल चुका है, और इन फ्यूचर में भी काफ़ी लोगों की ज़िंदगी बदल देगा, क्योंकि सिस्टम ही ऐसा है, एक ट्रस्ट बन चुका है, एक बिलीफ बन चुका है और एक बहुत बड़ा नेटवर्क ग्लोबल लेवल पर pearlvine का बन चुका है। तो ज्वाइन कर चुके हैं, एक्टिवेट कर दिए, एक्टिवेट कर चुके हैं तो अपनी आईडी को अपग्रेड कीजिए। कोई भी जानकारी हो, कोई भी हेल्प हो, कोई भी सपोर्ट लेना चाहते हैं तो आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। अगर अपनी आईडी को भूल गए हैं, आईडी पासवर्ड भूल गए हैं, तो आप अपने अपलाइन से कांटेक्ट करिए, वो आपको आईडी पासवर्ड निकाल कर देगा। अगर आपकी आईडी पुरानी एक्टिवेट है तो अगर आपने चेक नहीं किया है तो अपना आईडी पासवर्ड को अवेलेबल कराइए, कॉन्टैक्ट कीजिए अपने अपलाइन से और चेक कीजिए। अगर आपका साल, डेढ़ साल, दो साल पुराना आईडी है तो उम्मीद करता हूं तीसरा चौथा लेवल का भी auto pool मिल चुका होगा। उस auto pool निकालने के लिए आप चार डायरेक्ट कीजिए, चार डायरेक्ट करने में साठ डीपी का इनकम हो जाएगा, साठ डीपी का इनकम होगा, उसमें पचास डीपी से कोरल कर दीजिए, उसके बाद जो भी आपको इनकम मिला है विड्रॉ कर लीजिए बैंक अकाउंट में। तो ये सिंपल सा टर्म कंडीशन है। तो दोस्तों आज की वीडियो इतना ही। pearlvine के रिगार्डिंग कोई और क्वारी हो तो आप मुझे कांटेक्ट कर लीजिएगा, और pearlvine के रिगार्डिंग या फिर किसी और भी तरह की रिगार्डिंग की जानकारी लेना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल में बने रहिएगा। कोई भी और दिक्कत होती है तो मुझसे डायरेक्टली कांटेक्ट कर सकते हैं। एक हमारा व्हाट्सएप ग्रुप भी है, उसको भी जाकर जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा, वहां पर आपको टाइम टू टाइम जानकारी मिलती रहेगी। और इसका pearlvine के रिगार्डिंग जो भी क्लासेस होती है, जूम क्लासेस होती है, वो आपको उसी ग्रुप में मिल जाएगा, तो उसको क्लासेस को ज़रूर ज्वाइन कीजिएगा ताकि इसके बारे में और भी आपको नॉलेज मिल सके और आप इस सिस्टम से, ऑटोमेटिक रोबोटिक सिस्टम से अच्छा पैसा कमा सकें। चलिए दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thanks, take care, bye bye.